I C C one day world cup के तेरहवें मैच में दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में England का मुकाबला Afghanistan से हुआ। England ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करने उतरी Afghanistan की टीम उनचास दशमलव पांच ओवर में दो सौ चौरासी रन बनाकर ऑल आउट हो गई। England को जीत के लिए दो सौ पचासी रन का लक्ष्य मिला। रहमानुल्लाह गुरबाज की बेहतरीन पारी की बदौलत Afghanistan ने रविवार को England के खिलाफ पचास ओवर में दो सौ चौरासी रन बनाए। सलामी बल्लेबाज गुरबाज और जादरान ने पहले विकेट के लिए एक सौ चौदह रन जोड़े। Afghanistan की ओर से गुरबाज ने अस्सी और जादरान ने अट्ठाईस रनों की पारी खेली। पूर्व पाकिस्तानी क्रिकेटर दानिश Kaneria ने muhammad rizwan की जमकर क्लास लगाई। उन्होंने कहा, अगली बार जीत मानवता को समर्पित कर देना, इस दुनिया में क्रूरता का समर्थन कोई भी नहीं करता है। पूर्व पाकिस्तानी कप्तान और दिग्गज तेज गेंदबाज रहे वसीम अकरम ने कहा है कि मैं एशिया कप के बाद से ही कह रहा था कि ये kuldeep yadav Pakistan के मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजों को परेशान करेगा। थिंक टैंक को मेरी बात सुननी चाहिए थी। इस स्तर पर उन्हें स्पिनरों को चुनना चाहिए था। कुलदीप ने पहले शकील को आउट किया और फिर इफ्तिखार को क्लीन बोल्ड किया और दस ओवर में पैंतीस रन देकर दो विकेट चटकाए। भारत में इजराइल के राजदूत नाओर गिलोन ने कहा कि वह मैच के दौरान पोस्टर प्रदर्शित करके कई भारतीयों द्वारा इजराइल के साथ एकजुटता दिखाने से प्रभावित हुए। गिलोन ने आगे कहा कि मैच के दौरान भारतीय फैंस द्वारा पोस्टर दिखाकर इजराइल के साथ एकजुटता दिखाने से हम वास्तव में बहुत खुश हैं। Pakistan पर जीत हासिल करने के बाद कप्तान rohit sharma ने कहा कि हमारे गेंदबाजों ने हमारे लिए खेल तैयार किया। मुझे नहीं लगता ये एक सौ नब्बे की पिच थी। एक समय हम दो सौ अस्सी की ओर देख रहे थे। जिस तरह से गेंदबाजों ने धैर्य दिखाया वह बहुत कुछ कहता है। ये ऐसी चीज है जिस पर हमें गर्व है। जिसे भी गेंद मिलती है वह तो अपने काम करते हैं। हमारे पास छह खिलाड़ी हैं जो गेंद से काम कर सकते हैं। भारत Pakistan मैच के बाद virat kohli ने अपनी एक साइन की भारतीय जर्सी Pakistan के कप्तान बाबर आजम को गिफ्ट की है। इसके बाद भारत के साथ साथ पाकिस्तानी फैंस भी virat kohli की जमकर तारीफ कर रहे हैं। Pakistan के टीम डायरेक्टर ने Pakistan की हार पर एक बड़ा बयान दिया है। मिकी आर्थर ने Pakistan के लिए समर्थन की कमी की ओर इशारा किया और कहा कि इस तरह की प्रतियोगिताओं में इसकी अहम भूमिका होती है। ईमानदारी से कहूं तो ये आईसीसी इवेंट जैसा लग ही नहीं रहा, ये द्विपक्षीय सीरीज जैसा लग रहा है या बीसीसीआई इवेंट जैसा लग रहा है। मैंने इस मैच में माइक्रोफोन पर एक बार भी दिल दिल Pakistan गाना नहीं सुना। श्रीलंका ने इस वर्ल्ड कप में अभी तक सिर्फ दो ही मैच खेले थे कि उनका एक और खिलाड़ी इंजरी के कारण पूरे टूर्नामेंट से बाहर हो गया। ये खिलाड़ी कोई और नहीं बल्कि टीम के कप्तान दासुन शनाका हैं। दासुन शनाका थाई इंजरी के कारण श्रीलंकाई स्क्वाड से बाहर हो गए हैं। चमिका करुणारत्ने को उनके रिप्लेसमेंट के तौर पर शामिल किया गया है। दासुन शनाका के बाहर होने से श्रीलंकाई टीम को बड़ा झटका लगा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को कहा है कि भारत दो हज़ार छत्तीस ओलंपिक का आयोजन देश में करने के लिए अपने प्रयासों में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा, क्योंकि ये एक सौ चालीस करोड़ भारतीयों का सपना है। उन्होंने आगे कहा कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का एक सौ इकतालीसवां सत्र भारत में होना बहुत ही खास है। चालीस साल बाद भारत में आई ओ सी का सत्र होना हमारे लिए गौरव की बात है।